Welcome back दोस्तों इस एक नई वीडियो के अंदर। सुबह से सिचुएशन क्या चल रही है मार्केट के अंदर, अब क्या चेंज हुआ है, और एक सबसे बड़ा सवाल, मार्केट बार बार रिजेक्ट हो रही है तो इसका क्या इंडिकेटर निकल के सामने आ रहा है, क्या मार्केट दोबारा से बड़ा करेक्शन यहाँ पे दिखा सकती है, ये भी बात करेंगे। और Floki की जो बर्निंग थी उसके रिलेटिव क्या ट्विटर पे अनाउंसमेंट हुआ है अभी, और Shiba Inu coin की क्या जानकारी है, और क्या मीम कॉइन्स की सभी की जानकारी है। टोटल अब इस वीडियो के अंदर आपको अपडेट मिलने वाली है Floki Inu coin, Pepe coin और Shiba Inu coin और बोंक कॉइन के बारे में। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल को कर लें सब्सक्राइब अगर पहली बार आए हो तो, और बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, और टेलीग्राम का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि लगातार आपको क्रिप्टो की हर अपडेट यहाँ पे मिलती रहे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करें सुबह के मुकाबले मार्केट के अंदर क्या इंडिकेट सामने निकल के आ रहे हैं। तो सुबह मार्केट का जो मार्केट कैप था वो काफ़ी ऊपर था, अभी 1.2% ही बचा है, मतलब वैसे तो दो पॉइंट, टू पॉइंट सिक्स ट्रिलियन हो चुका है, बड़ा ही है, इंक्रीज ही हुआ है मार्केट कैप। और आपको बता दे जाए जो यहाँ पे फियर एंड ग्रीड के जो इंडिकेटर निकल के सामने आ रहे हैं अभी भी 89 पे बना हुआ है, मतलब कहीं ना कहीं मार्केट के ऊपर जाने के संकेत यहाँ पे फियर एंड ग्रीड का जो इंडिकेटर है वो यहाँ पे दिखाता हुआ नज़र आ रहा है। और वहीं पे दोस्तों बीटीसी कॉइन की बात की जाए तो यहाँ पे भी एक से डेढ़ परसेंट बूस्ट है, लगभग अड़सठ हज़ार चार सौ पाँच सौ की रेंज में ट्रेड कर रहा है। इसके दो रीजन है दोस्तों, एक ही जगह मार्केट रुकी हुई है। एक तो आपको पता ही है सैटरडे संडे है, उस वजह से भी मार्केट यहाँ पर एक जगह रुकी हुई, बड़ी कोई अपडेट नहीं निकल के सामने आ रही, छुट्टी होती है दो दिन, क्लोजिंग होती है। दूसरी बात ये दोस्तों ये भी है कि अगर बार बार बीटीसी कॉइन वहाँ से रिजेक्ट हो रहा है 69,000 से, उस, उसके ऊपर होल्डिंग नहीं बन रही, दो बार रिजेक्ट हो चुका है, कल रात को भी 70,000 तक भी गया था लेकिन रिजेक्ट हो गया, तो उसका इंडिकेटर ये भी निकल के सामने आ रहा है कि यहाँ से हो सकता है मार्केट एक करेक्शन दिखा दे, ऐसा लग रहा है, क्योंकि बढ़ नहीं रहा है प्राइस, प्राइस रुका हुआ है, तो कुछ ना कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ होने वाली है, कुछ ना कुछ। अगर, अगर 7000 से ऊपर क्लोजिंग बिटकॉइन की नहीं होती है तो यहाँ पे संकेत यही नज़र आ रहे हैं कि मार्केट नीचे जाने के थोड़े चांसेज नगर नज़र दिखाई दे रहे हैं। और वहीं पे दोस्तों बात करें Shiba Inu coin की, तो यहाँ तो ऑलरेडी करेक्शन आ चुका है, लगभग 2 से 3% के आसपास Shiba Inu coin सुबह के मुकाबले नीचे चला गया, लेकिन प्राइस के अंदर 34 की सीरीज अभी भी बनी हुई है, 34, 35, 36 यहाँ तक ही जाता है इसका प्राइस, 36 के बाद रिजेक्ट हो रहा है, ये भी बार बार, ये भी इस जोन से आगे नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि Shiba का जोन है जो 42 तक अगर सीरीज के ऊपर क्लोजिंग नहीं होती तब तक हो सकता है करेक्शन ऐसे ही देखने को मिल जाए, लेकिन ट्रेडिंग वॉल्यूम अभी भी 19% Shiba Inu coin के अंदर अप है। तो इसके ट्विटर पे भी जानेंगे क्या अपडेट्स निकल के सामने आए हैं, लेकिन उससे पहले दूसरे कॉइनों के बारे में जान लें। तो Floki इनो कॉइन, तो यहाँ पे आज बड़ी बर्निंग के रिलेटिव ट्वीट निकल के सामने आ चुके हैं ट्विटर पे, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन Floki INU coin के अंदर ठीक है, सुबह के मुकाबले कुछ ज़्यादा यहाँ पे नहीं करेक्शन आया हुआ है, लगभग तीस से इकतीस परसेंट यहाँ पे Floki INU coin का प्राइस चल रहा है। ट्वेंटी फाइव की सीरीज आई हुई है, सीरीज भी अच्छी होल्डिंग हुई हुई है और यहाँ पे ट्रेडिंग वॉल्यूम एक सौ बानवे परसेंट अप है Floki INU coin की। तो ये भी एक शानदार अपडेट्स कही जा सकती है और इसकी ट्विटर पे क्या अनाउंसमेंट है वो ही बताएंगे। तो Pepe coin दोस्तों, तो यहाँ पे भी कुछ ज़्यादा बढ़त नहीं है, सुबह के मुकाबले ये कॉइन भी थोड़ा नीचे ही गया हुआ है, मतलब एक ही जगह रुका हुआ था, फिर बाद में करेक्शन में चले गए। मीम कॉइन लगभग करेक्शन में जाते हुए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, जो संकेत यही है कि हो सकता है मार्केट के अंदर छोटा बहुत करेक्शन, छोटा मोटा करेक्शन देखने को मिले, क्योंकि मार्केट एक जगह रुकी है तो कम से कम पाँच सात दिन, दस दिन, पाँच पाँच सात दिन, एक वीक तो लग सकता है मार्केट को एक जगह से हिलने में, लगभग तीन चार दिन तो हो चुके हैं। और वहीं पे बॉन्क कॉइन की बात की जाए तो यहाँ भी करेक्शन आ चुका है छः परसेंट के आसपास सुबह के मुकाबले, इसका भी प्राइस नीचे की तरफ जाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन ट्रेडिंग वॉल्यूम इसकी भी पाँच पॉइंट सतासी परसेंट अप हो चुकी है बॉन्क कॉइन की दोस्तों। तो कहीं ना कहीं एक इंडिकेटर तो है नीचे जाने के, बाकी देखो आज रात को क्लोजिंग अगर बिटकॉइन के ऊपर होती है फिर तो चांसेस बढ़ जाएंगे। अगला target seventy five, eighty, eighty, eight zero thousand का निकल के सामने आ रहा है, तो वो देखेंगे सुबह तक क्या अपडेट्स निकल के आती है। लेकिन अभी जो इंडिकेटर है वो नीचे के जाने के है, अभी थोड़ा बहुत करेक्शन यहाँ से बीटीसी कॉइन के अंदर भी नाइट को देखने को मिलने के चांसेस नज़र आ रहे हैं। तो चलते हैं दोस्तों ट्विटर पे क्या अनाउंसमेंट है दोनों कॉइनों के बारे में वही बता देता हूँ आपको। तो सीधा ट्विटर की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले अपने भी क्या क्या इसमें अपडेट्स निकल के सामने आई है, क्योंकि जो Floki INU coin की बर्निंग के रिलेटिव कुछ अपडेट है वो भी आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले वो एक सौ नब्बे पॉइंट नौ billion Floki token burn on Saturday चार यू टी सी, चार पी एम यू टी सी के अकॉर्डिंग बर्निंग होने जा रही है, जो कि बहुत जल्द होने वाली है। तो लगभग काफ़ी बड़ी बर्निंग है, इस बर्निंग का इम्पैक्ट भी आज नाइट को Floki INU coin पे देखने को मिल सकता है। ये पूरी बर्निंग आज कह सकते हो यूटीसी टाइम के अकॉर्डिंग मेरे हिसाब से पाँच घंटे इससे आगे का बनेगा। तो देखते हैं इसका बर्निंग का सुबह तक कितना इम्पैक्ट पड़ेगा। कहीं ना कहीं प्राइस के अंदर बड़ा चेंज देखने को मिल सकता है, क्योंकि Floki INU दोस्तों आपको बता दें ऑफिशियल टॉप पचास करेंसी के अंदर आ चुका है Floki INU coin. और आपको बता दें दो पॉइंट सात बिलियन जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है इसकी सिर्फ और सिर्फ चौबीस हॉर्स के अंदर अपडेट हो चुकी है दोस्तों। चौबीस घंटे के अंदर इतनी दो पॉइंट सात बिलियन बढ़ चुकी है Floki INU coin की यहाँ पे। तो आप पूरा ट्वीट जाके देख सकते हो। A A T V L A T H of six five eight million हो चुका है इसका, तो बहुत ही शानदार है। और आपको बता दें Floki INU coin की यहाँ पे एक Listing on Singapore biggest crypto exchange, यहाँ पे लिस्टिंग भी हुई है। और list on the one of Dubai biggest retail and institution crypto exchange, तो trending hashtag one on the top investor social network, तो, तो काफ़ी कुछ इसने आज किया है। पांच यहाँ पे बड़ी अनाउंसमेंट हुई है, एक तो छः आज बड़ी बर्निंग की और दो बड़ी लिस्टिंगें यहाँ पे फॉरेन के अंदर करती हुई सिंगापुर के अंदर और दुबई के अंदर Floki Inu coin की होती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है। ये भी एक बहुत ही शानदार अचीवमेंट दोस्तों Floki Inu coin ने यहाँ पे हासिल की है। तो ये ट्वीट भी शानदार रहने वाला है Floki Inu coin का। और यहाँ पे उन्होंने दिखा भी दिया है, प्राइस के अंदर जो चेंज हुआ था वो भी दिखा दिया है। सुबह चौरासी परसेंट के आसपास था, दो पॉइंट सत्तावन बिलियन थी, रैंक जो है इसका मार्केट है वो पचास पे आ चुका है। तो काफ़ी सुधार Floki Inu को अंदर होता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहा है। और अगला ट्वीट है दोस्तों ग्यारह ए एम नौ P M Valhalla bonfire event, तो यहाँ पे Floki Inu की तरफ से एक बड़ा इवेंट भी दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे आप दस हज़ार डॉलर तक का प्राइज पूल भी जीत सकते हैं। जी हाँ, ये नंबर यहाँ पे इसने डाल दिया है। और नंबर एक सौ नब्बे पॉइंट नौ बिलियन Floki बर्न होने जा रहे हैं बहुत जल्द, जिनकी वर्थ है सैंतालीस मिलियन डॉलर। तो कहीं ना कहीं बड़ी अनाउंसमेंट कही जा सकती है। और वल्हला बॉनफायर इवेंट तो यहाँ पे सेलिब्रेट किया जा रहा है यह इवेंट, इन्होंने ये भी बताया है। आइसलैंड पे बोनफायर आइसलैंड पे यह सेलिब्रेशन चल रहा है दोस्तों इसका। और दस हज़ार प्राइज पूल डॉलर का लेके दोस्तों ये आए हैं, जाके पार्टिसिपेट कर दीजिए, हो सकता है कि आप भी इसके अंदर विजेता घोषित हो जाएं, ऐसा भी हो सकता है। जो कि सैटरडे नाइन्थ मार्च दो हज़ार चौबीस को ग्यारह एम से नौ पी एम तक चलेगा यूटीसी के कोडिंग टाइम के अकॉर्डिंग। तो ये भी एक बड़ी अपडेट दोस्तों Floki Inu coin ने यहाँ पे दे दी गई है Floki Inu coin द्वारा। और अगला ट्वीट है दोस्तों Shiba Inu coin का। तो यहाँ पे Shiba Inu coin जब तक मेजर, मैंने आपको पहले ही बताया कि Shiba Inu का जो रजिस्ट्रेशन जोन है वो लगभग 42, यहाँ पे भी बता रखा है इन्होंने 42 की सीरीज के ऊपर जब तक होल्डिंग नहीं होती तब तक Shiba Inu coin ज़्यादा बढ़ने के चांसेज नहीं है, जो कि होल्डिंग हो सकती है एक दो दिन के अंदर ही हो जाए। तो बड़ी अपडेट दोस्तों यहाँ पे कही जा सकती है। और अगला ट्वीट यहाँ पे निकल के सामने आया है, Shiba zero point zero one is confirm, everyone comment कर कीजिए आप सब लोग कि क्या zero point zero one, zero point zero one नहीं, यहाँ पे डॉलर के अंदर बात हो रही है दोस्तों, डॉलर प्राइस इसका जा सकता कि नहीं जा सकता, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं तो अभी एक पैसे का ही सोचते हैं अपने टारगेट, डॉलर्स की बात बाद में करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों एक बड़ा ट्वीट निकल के सामने आया, Shiba Inu almost दस billion Shiba has been burn. तो बड़ी बर्निंग Shiba Inu coin ने भी यहाँ पे आज की है, लेकिन कोई प्राइस पे बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ा है। एक ही ट्रांजेक्शन के अंदर यह बर्निंग कंप्लीट की गई है, दस बिलियन Shiba Inu coin यहाँ पे बर्न कर दिए गए हैं Shib आर्मी दोबारा डांस में। और आपको बता दें कि बिटकॉइन, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि बिटकॉइन सत्तर हज़ार तक भी जाके आ चुका था, तो इसका स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे डाल रखा है, सत्तर हज़ार बावन तक ये प्राइस सुबह अपने को नाइट को देखने को मिला था, लेकिन वहाँ से रिजेक्ट होके बार बार प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है। अगर रिजेक्ट होएगा तो प्राइस कहीं ना कहीं मार्केट का एक संकेत है, नीचे जाने के संकेत सुबह तक मिल रहे हैं। अगर सुबह तक सही रहा तो फिर चांसेज बढ़ जाएंगे ऊपर जाने के। तो ये है दोस्तों आज की Shiba Inu coin की, Floki Inu coin की अपडेट। आई होप आपको वीडियो बहुत काम की होगी, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you for watching.